हिलो फ्रेंज, मैं अनामिका, मेरी कीजिन में आप सभी का श्वावत है फ्रेंज, आज मैं आलू को कोड़े की रेस्पी लेकर आए हूँ बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार होती है तो चलिए फटा-फट हम इसे बनाना शुरू करते हैं आलू का पकोड़ा बनाने के लिए हमने लिया है तीन आलू, हरी मिर्ज, लैसून, अद्रक, प्याज तो सबसे पहले हम कच्छा मसाला को तयार करेंगे तो यहाँ पे हम एक मिक्सर जाल लेंगे और इसमें डाल लेंगे प्याज, अद्रक, लैसून, हरी मिर्च और इसे हम बहुत बल्या से पिष्ट बना लेंगे तो आप देख सकते हैं हमने लैसून, प्याज, अद्रक का पिष्ट बना लिया है अब हम यहां पर एक बोल लेंगे और इसमें पेश्ट को ट्रांसफर कर लेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल के बागी के पेश्ट भी उसमें डाल देंगे अब हम इसमें डालेंगे आधा का टोरी बेशन यानि की चैने का आड़ा साथ में हम डालेंगे वन फोर्थ कटोडी कॉर्ण फ्लोर यहां पे आप चाहें तो चावल का आठा भी ले सकते हैं यह पकोड़े को काफी क्रिश्पी बनाता है साथ में हम इसमें कुछ सुखे एसपाशिस एड करेंगे तो यहां पे हम एक चमच धनिया पौडर डालेंगे यानि की कोडियंडर पौडर हमने हरी मिर्च डाल रखा है तो इसके लिए हम एक चमच लाल मिर्च पौडर डालेंगे कलर आने के लिए आधी चमच हल्दी पौडर डालेंगे श्वाद के अनुशार हम इसमें नमक डाल लेंगे बेजन है तो हम इसमें वन चमच आजवाइन डालेंगे आजवाइन को हम हधेली पर मीज के डालते हैं और थोड़ा सा हम इसमें हींग डाल लेंगे यानि कि वन फोर्थ चमच या दो चुटकी आप कहिए शारे इंगिडेज को हम अच्छे से फ्हेंटेंगे तो यहां पे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके घोल बनाएंगे तो इसमें लम्स नहीं पड़ता है बढ़ियांसा एक पेटर तयार होता है पकोडे का तो आप देख सकते हैं हमने पकोडे के खोल को अच्छे से फ्हेंट के तयार कर लिया है सभी पकोडे का खोल इसी तरीके से बनता है यानि कि इतनी ही गाड़ी अपनी खोल होनी चाहिए अब हम इसे ढखके छोड़ देंगे 10 से 12 मिनट के लिए जिससे की अच्छे से अपनी वेटर फूल जाए तब तक हम अपना पकोड़ा काट के तयार कर लेंगे तो यहाँ पर हमने आलू को पहले से सील के रोके रख लिया है अब हम इसके पतले-पतले स्लाइस काटेंगे पकोड़े की स्लाइस इतनी पतली होगी उतना ही क्विच्पी पकोड़ा तयार होगा तो अब या तो इसे चौपड़ से काट लिजिए या प्रैक्टिस है तो चाकु से भी काट लिए एक पर देख लिजिए एक दब पतली-पतली स्लाइस है तो ऐसे ही हम सभी पकोड़े काट लेंगे हमने आलू को अच्छे से काट लिया है बेटर में हम पकोड़े को डाल लेंगे एक बाड़ में आपको जितना पकोड़ा बनाना है उतना डाल लिजिए और चमल से उलट पलट के बेटर में इसे डिव कर लिजिए यानि किसमें अच्छे से मेटर लग जाना चाहिए अब च इसका एक्स्ट्रा बेटर गिराके और धीरे से तेल में छोड़ देंगे, धान रहें यहां पे आप ठोड़ा का सौधानी से डालिए, क्योंकि तेल बहुत गरम होता है, तो हम पकोड़ा को आराम आराम से छोड़ेंगे, एक बार में जिसना पकोड़ा आराम से डालिए, मेडियम प्लें पे हम इसे उलट लटके ब्राउन होने तक पकाएंगे, चलिए हम एक बार पकोड़ा को उलट लेते हैं, धान से आप ऐसे पकोड़े को उलट लेजी, जियान रहे, एक साइड से अच्छे से पकने के बाद ही हमें उलटना है, नहीं तो बेटर इसका लिकल जाता है, फिर ना पकोड़ा देखने में सूंतर लगता है, या खाने में मजा आता है, तो आप एक बन देखिए, एक साइड से अच्छे से अच्छे से अपना प्रेम्स आपने देख लिया हमने दोनों साइट से उलट पलटके ब्राउन और क्रिश्पी होने चाहिए प्राइब कर लिये हैं अब हम इसे ज़र्टी की मदद से तेरहा करते हुए एक्ष्ट्रा तेल कडाही में ही इडा देंगे और पकोड़े को हम एक लेट में निकाल लेंगे तो आप देख सकते हैं कितना बढ़ना अपना आलू का पकोड़ा बनके तयार हुआ है तो फ्रेंट्स आपने देखनी है आ लाइक शब्सक्राइब और शेर जरूर कीजिए धन्यवाद